जय जगन्नाथ। आप सबका स्वागत है मेरी चैनल Jhilly's Spice Box में। आज चलिए बनाते हैं कॉर्न पालक की रेसिपी। आप लोगों ने तो पालक पनीर बनाया होगा, लेकिन कॉर्न पालक ये आज मैं लेके आई हूँ। बनाने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट करूँगी, अगर आप लोग अभी तक मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अगर मेरी वीडियो आप लोगों को अच्छी लगती है तो अगर आप बेल आइकन दबाएँगे तो आपके पास मेरी वीडियो पहले पहुँचेगी। तो फिर चलिए बनाते हैं। तो कॉर्न पालक बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 300 ग्राम पालक लिया है, जिसको मैंने डंठल हटा के अच्छे से धो के बारीकी से काट लिया है। मैं जितनी बारीकी से काट सकती हूँ, कोशिश किया है उतनी बारीकी से काटने को। और उसके साथ दो medium size का आलू लेंगे, जिसको मैंने क्यूब शेप में काट लिया है, ज़्यादा छोटा मत कीजिए। और यहाँ पे आधा कप हम स्वीट कॉर्न लेंगे, जो भुट्टे के दाने होते हैं, तो ये मार्केट से आराम से मिल जाएगा। और उसके साथ हम लेंगे पिंच ऑफ हल्दी, एक छो, आधा छोटा चम्मच नमक, आधा छोटा चम्मच जीरा और पिंच ऑफ हींग, दो हरी मिर्च, आप हरी मिर्च की क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं, आठ से नौ कलियाँ लहसुन और एक medium size का प्याज, दोनों को मैंने लंबे लंबे टुकड़ों में काटा हुआ है। और उसके साथ बस दो बड़े चम्मच हम Refined oil लेंगे, आप चाहें तो सरसों के तेल में भी बना सकते हैं। तो कॉर्न पालक बनाने के लिए हम गैस ऑन करेंगे और उस पर एक कढ़ाई चढ़ाएँगे। उस पर मैं ये दो बड़े चम्मच तेल डाल रही हूँ। ये एक बड़े चम्मच तेल में भी बन जाता है, बहुत ही कम तेल इसमें लगता है। तो तेल जब गर्म हो गया, मैं इसमें हींग जीरे की तड़का लगाई। जीरा थोड़ा अच्छे से जब चटक जाए, हम गैस को थोड़ा लो कर देंगे और जो दो हरी मिर्च था उसको डाल देंगे। उसको मैंने बीच में से चीरा लगाया हुआ है और उसके साथ लहसुन भी डाल दिया है। इसको फिर अभी हम करीबन एक मिनट के लिए लो फ्लेम पे उसको थोड़ा सा ऐसे सौटे करेंगे, जिससे क्या होगा, तेल में लहसुन की फ्लेवर अच्छे से आ जाएगी। मतलब साग में लहसुन का फ्लेवर बहुत मज़ा आता है ना, उसीलिए मैंने पहले लहसुन को डाला और उसके साथ मैं अभी प्याज डाल दूँगी। यहाँ पे प्याज को हमें सॉफ्ट नहीं करना है, ब्राउन नहीं करना है, बस ऐसे ही क्रंची रहने देंगे और उसको पालक के साथ पकाएँगे। बस इसको ऐसे थोड़ा सा ऐसे हल्का सा हिलाते हुए एक मिनट बस चलाएँगे। एक मिनट बाद इसमें हम आलू डाल देंगे। अभी हमें फ्लेम को मीडियम रखना है और उसी के साथ हम हल्दी और नमक भी डाल देंगे। डाल के इसको हम अच्छे से ऐसे मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद इसको हम ढक के तीन से चार मिनट तक पकाना है। मीडियम टू लो फ्लेम पे हमें ढक के तीन से चार मिनट के लिए इसको पकाना है। ढक्कन लगा के पकाने से क्या होगा, आलू हल्का सा पक जाएगा, उसके अंदर नमक भी आ जाएगा। ऐसे तो पालक से खूब पानी निकलता है, उसी में पक जाएगा, लेकिन फिर भी थोड़ा सा हम ढक के तीन चार मिनट पकाएँगे तो प्याज और लहसुन का फ्लेवर भी उसी में आ जाएगा। अभी ढक्कन हटा के देखिए, मैं आलू को चेक कर रही हूँ तो आलू हल्का सा फ्राई हो गया है और उसके साथ प्याज और लहसुन भी हल्के हल्के फ्राई हो गए हैं।
मुझे ऐसे स्टीम में ना वीडियो एडिटिंग करना बड़ा अच्छा लगता है। उसके साथ फिर हम ये पालक डाल देंगे, लेकिन पहले जब हम पालक डालेंगे उसको ऐसे ही हम ढक्कन लगा देंगे, कोई उसको हमें मिक्स नहीं करना है। उसको हम ढक्कन लगा के करीबन पाँच मिनट तक ऐसे ढक्कन लगा के रहने देंगे। इससे आप देखिए कितना अच्छा पालक हमारा सिकुड़ रहा है, बड़ा अच्छा लग रहा है ना देखने में। बस उसको अभी ऐसे पाँच मिनट बाद आप ढक्कन हटाइए और उसको अच्छे से आलू के साथ आप मिक्स कर दीजिए। और देखिए पालक हमारे कितने अच्छे पानी छोड़े हैं। बस पालक से तो खूब सारा पानी निकलता है, इसमें हमारा आलू बड़े अच्छे से पक जाएगा। तो अभी हम इसको बस ऐसे ही थोड़ा सा चलाएँगे, ज़्यादा ढकेंगे नहीं और फिर मतलब फ्लेम भी मीडियम रखेंगे। लो करेंगे तो आलू फिर गल जाएगा, उसीलिए हमें मीडियम रखना है। और उसी के साथ अभी ये कॉर्न भी डाल देंगे। कॉर्न डाल के हमें आलू और पालक के साथ इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद इसको अभी ना तीन चार मिनट मतलब हमें मीडियम फ्लेम पे पकाना है, तो थोड़ा सा हम कवर लगा देते हैं, जिससे क्या होगा कॉर्न हमारा अच्छे से थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएगा। ऐसे तो कॉर्न भाप में पक जाता है, लेकिन फिर भी थोड़ा सा मतलब ढक्कन लगा देते हैं जिससे कि वो अच्छे से मतलब पक जाए। चार मिनट बाद आप उसको ढक्कन हटाइए और उसके बाद और ढक्कन लगाने की ज़रूरत नहीं है। और फ्लेम को पूरा मीडियम रखेंगे और मीडियम फ्लेम में ये जितना हमारा पानी निकला है ना, ये जो पालक से, वो पानी सारा सूखने तक हमें इसको पकाना है। ये पूरी हमारी ड्राई सब्जी बनेगी। इसीलिए देखिए करीबन पाँच से सात मिनट का टाइम लगा। मैं थोड़ा सा फ्लेम मीडियम से हाई रखी थी, तो उसी बीच में मैंने किया तो ये देखिए मेरा पूरा पानी सूख गया है अभी, लेकिन फ्लेम पूरा मैं लो कर दिया है। लो करके इसको और पाँच मिनट हम धीमी आंच पे रखेंगे, तो इससे क्या होगा और भी जो एक्स्ट्रा पानी होगा ना वो भी सूख जाएगा। लेकिन आप ये जब नमक डालते हैं तो इसमें पहले कम डालिए, फिर टेस्ट करके चाहे ज़्यादा डालिए, क्योंकि इसी वजह से ही पालक में पालक कब कितना कम हो जाता है पता नहीं चलता है। अभी हमारी सब्जी बन गई है, अभी हम गैस बंद कर देंगे और पालक को सर्व करेंगे। ये गर्मा-गर्म रोटी के साथ ना बहुत मज़ा आता है। और आप ये सब सब्जी को बनाइए और आपको ये मेरा नया इनोवेशन कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। और ऐसे ही अगर मेरी वीडियो देखना आपको अच्छा लगता है तो बेल आइकन को ज़रूर दबाइए और आपकी कमेंट मेरे लिए बहुत मायने रखता है। ऐसे ही Jhilly's Spice Box के साथ बने रहिए। Thank you.